Good evening class six Holy Child School. Page number four तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। Page number five states of matter. At ordinary temperature matter is known to exist in three forms known as the states of matter. तो जब भी कोई एक सामान्य, जैसा कि अभी नॉर्मल टेम्परेचर है, उसमें कोई भी चीज़ हमको तीन रूप में दिखता है। क्या है? सॉलिड, जैसे चौक हो गया, वुड हो गया, ब्रिक हो गया, स्टोन हो गया। लिक्विड जैसे वाटर, केरोसिन, ऑयल, मिल्क, ये सारे लिक्विड हैं। और गैस जैसे एयर है, ऑक्सीजन है, जितने गैसें हैं। These are the three states of matter, solid, liquid, gas. Now based on the arrangement of molecules in matter, the intermolecular distance and the intermolecular force of attraction vary between different states of matter. तो भाई हमको मालूम है कि जो भी वस्तु है, कोई भी मैटर है, वो मॉलिक्यूल से बना हुआ रहता है। और मॉलिक्यूल्स बहुत छोटे छोटे और चीज़ों से बने होते हैं, उनको बोलते हैं एटम्स। तो ये जो मॉलिक्यूल्स का जो गैप है, कौन कितना सटके है, पास पास में है, कौन कितना दूर दूर है, उसके हिसाब से उनकी विशेषताएँ होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स, जो कि हम देखेंगे। ये ग्रीन बॉक्स देखेंगे, beside solids, liquids and gases, plasma and Bose Einstein condensates are also being considered as state of matter. तो ये जस्ट एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए है, ये तीन सॉलिड, लिक्विड, गैस को छोड़ के प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन, ये दो इनको भी मैटर माना जाता है। प्लाज्मा क्या है? Is the state of matter that exist at extremely high temperature and is known to consist of positive ions and electrons. तो ये बहुत बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर में ये होता है और इसमें पॉजिटिव आयंस और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब Bose Einstein condensates are known to exist at extremely low temperature. बहुत ज़्यादा लो टेम्परेचर यानी बहुत ज़्यादा ठंड में ये दिखते हैं। ये खाली एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए था आपके। Solid, the state of matter in which constituent molecules are closely packed is known as solid. तो जिस स्टेट ऑफ मैटर में मॉलिक्यूल्स बहुत पास पास में पैक्ड अप होते रहते हैं उनको बोलते हैं सॉलिड्स। क्या क्या विशेषताएँ, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? पहला है the molecules in solids are closely packed and the intermolecular distance between them is very less. जो मॉलिक्यूल्स बहुत पास पास में रहते हैं और दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो दूरी होता है वो बहुत कम होता है, बहुत कम। The intermolecular force is very strong in solids. और क्योंकि ये पास पास में होते मॉलिक्यूल्स, तो दो आपस में जो एक खिंचाव है जिसको बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, ये बहुत स्ट्रांग होता है सॉलिड्स में। Solids have a fix shape and size. Solids का फिक्स शेप साइज रहता है, जैसे ईंट है, ईंट का तो फिक्स साइज है, शेप है, है ना। Solids have a definite volume, उनका डेफिनेट यानी फिक्स वॉल्यूम रहता है। वॉल्यूम यानी कितना अंदर जगह घेरा हुआ है।
Molecules in solids remain fixed and vibrate about their mean positions. Solid में जो मॉलिक्यूल्स जिनसे बने हुए रहते हैं वो वाइब्रेट, झंझनाते हैं, हमको पता नहीं चलता है। पता चलता है अगर टेबल है, टेबल में अगर आप हाथ पीटोगे तो टेबल थोड़ा झन्ना आएगा, लेकिन टेबल तो सॉलिड है, तो इससे यही पता चलता है। अबाउट द मीन पोजीशन मतलब जहाँ पर वो स्थित है, जो मॉलिक्यूल्स जहाँ पर हैं वहीं से आगे पीछे झन्नाते हैं, वो लोग हिलते हैं, लेकिन हिलने के बाद जब रुकते हैं वही अपनी जगह आ जाते हैं। Solids can not be compressed easily when pressed. Solids को हम आसानी से दबा के कंप्रेस यानी और उसको सिकोड़ नहीं सकते। जैसे कि स्पंज लोगे, स्पंज को दबाओगे तो सिकुड़ जाता है, लेकिन सॉलिड्स को हम नहीं कर सकते। Due to strong intermolecular force of attraction between the molecules, solids expand very little on heating. क्योंकि आपका इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है सॉलिड्स में, तो गर्म करने में ज़्यादा फैलते नहीं, एक्सपैंड नहीं होते हैं, होते हैं बहुत कम होते हैं। Solids are hard and rigid, बहुत सख्त होते हैं, ठोस होते हैं। रिजिड मतलब ठोस, जिसको ज़्यादा तोड़ मोड़ नहीं सकते हम लोग। But can be beaten either into sheets और इनटू पाउडर फॉर्म, लेकिन उनको पीट पीट के या हीट करके उनको हम पाउडर बना सकते हैं, या तो शीट मतलब मतलब जैसा टीन का शीट होता है, ईंट का, तो ईंट को पीस के आप पाउडर बना सकते हो। Liquids, liquid is the state of matter in which the constituent molecules are not very closely packed. इसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट मतलब जिनसे बना हुआ है कोई चीज़ लिक्विड, वो ज़्यादा पास-पास नहीं होते हैं। क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? The intermolecular space between the molecules of liquid like water, mercury, etc is more than in solids. तो सॉलिड्स के मुकाबले इनमें जो मॉलिक्यूलर स्पेस है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस है, वो काफ़ी ज़्यादा होता है। The intermolecular force of attraction is lesser in liquids. तो गैप आपका ज़्यादा होता है तो उनके बीच में जो खिंचाव है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो भी कम होता है। That is why they are loosely pack, इसलिए लूज होते हैं, हिलते डुलते रहते हैं ना। पानी दूध अगर हिलाओगे तो पूरा हिलेगा। The molecules are not fixed at their positions and can move freely. Molecules का पोजीशन फिक्स नहीं है और इधर उधर आराम से हिलते हैं ये लोग molecules. Liquids do not have a fixed shape and take the shape of the container they are poured in. उनका फिक्स शेप नहीं होता है, जिस कंटेनर, जिस बर्तन में डाल देते हैं उसी का शेप ले लेते हैं। ग्लास में पानी डालो तो ग्लास हो जाएगा, कटोरी में तो कटोरी का shape. Even though the intermolecular forces are weaker in liquids than in solids, the molecules are not completely free. That explains why they have a definite volume. तो भले ही इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स जो है आपस में जो खिंचाव वो कम होता है, लेकिन वो पूरे पूरे फ्री नहीं होते, ऐसा नहीं कि उड़ जाएँगे पूरा।
इसलिए उनका वॉल्यूम डेफिनेट होता है, फिक्स वॉल्यूम होता है कि भाई एक लीटर दूध है, एक लीटर पानी है, ठीक है। Like solids liquids are almost incompressible. तो जैसे सॉलिड को हम दबा नहीं सकते, लिक्विड को भी नहीं दबा सकते, लगभग बहुत हल्का दबता है। Due to weak intermolecular forces heating causes expansion in liquids. तो जब हीट करते हैं, क्योंकि इनके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स कम होते हैं, तो ये एक्सपैंड होता है, फैलता है। Liquids are less rigid as compare to solids. Solid के मुकाबले ये ज़्यादा सख्त नहीं होते, ठोस नहीं होते। ये पिक्चर आपका बहुत अच्छा नहीं आया था, फिर भी दिख रहा है मुझे। Gases, gas is that state of matter in which the constituent molecules are very loosely packed. इसमें जो मॉलिक्यूल्स है बहुत लूजली पैक्ड होते हैं। क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं? The intermolecular distance in gases very large. इसमें जो मॉलिक्यूल्स हैं बहुत दूर दूर तक फैले हुए रहते हैं। The intermolecular force in gases is almost negligible. तो लगभग, ऑलमोस्ट मीन्स लगभग नेग्लिजिबल है, ना के बराबर। दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो खिंचाव है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, वो लगभग ना के बराबर है। इसी की वजह से the molecules in gases are very loosely packed. The molecules in a gas move freely in all directions, execute zigzag motion continuously. तो गैस के जो मॉलिक्यूल्स हमेशा इधर उधर भागते रहते हैं। Gases have neither a fix shape nor a fix volume. इनका फिक्स शेप वॉल्यूम दोनों नहीं रहता है। They occupy all the space available to them. जितना स्पेस जगह रहता है वो सारा घेर लेते हैं। ऐसे कि भाई रूम में एक अगरबत्ती जलाएँगे तो पूरा रूम भर जाता है खुशबू से, यानी जो अगरबत्ती के मॉलिक्यूल्स हैं धुएँ के, वो पूरा रूम को घेर लेते हैं, चारों तरफ फैल जाते हैं। Gases can be compressed to a large extent, बहुत ज़्यादा उसको दबा सकते हैं। Gases also expand a lot on heating. जैसे गैस सिलेंडर में जो गैस आता है बहुत दब, दबा आता है। एक होता है देखना सीएनजी जो ऑटो बस में यूज होता है, कंप्रेस नेचुरल गैस, और गर्म होने पर बहुत फैलते हैं ये लोग। Gases are not at all rigid. Gases बिल्कुल ही रिजिड यानी ठोस नहीं है, सख्त नहीं है। जो हमने पढ़ा वही डिफरेंसेस यहाँ दिए हुए, फर्क क्या है तीनों में, जरूर पढ़ना इनको आप। ये कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको करके आप भेजना फोटो मुझे, ध्यान से पढ़ के, जितना पढ़ा है उसी में से आपको सारे उत्तर मिल जाएँगे, ठीक है। Now changes in states of matter, कैसे जो स्टेट है, अवस्था है, वो बदलता है, सॉलिड से लिक्विड या लिक्विड से गैस या गैस से लिक्विड, गैस से सॉलिड, ऐसा। Now the three states of matter are interchangeable, बदलते रहता है। This can be observe on heating matter, इसको गर्म करने से किसी चीज को हम पता चलता है। जैसे कि example, water exist in all the three states of matter. पानी का तीनों रूप होता है, सॉलिड होता है आइस बर्फ, वाटर होता है लिक्विड, और वाटर वेपर यानी भाप होता है gas. When ice is heated it melts and turns into water.
बर्फ को गर्म करोगे तो पानी हो जाएगा गल के। Similarly when we take some water in a pan and heat it on burner it converts into water vapour. जैसे गर्म करोगे आप भाई गैस पे तो भाप बन जाएगा ये उबल के। Also water changes into ice on freezing. पानी को आप जमा दो फ्रिज में, आइस हो जाएगा। तो इंटरचेंजेबल है। जैसे हम देख सकते हैं, देखो आइस गल के पानी हो जाएगा, पानी को उबालने से गैस हो जाएगा। तो just like water other materials can also change from state to the other through processes like melting, boiling, evaporation and condensation. तो ऐसे ही दूसरे दूसरे काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो अपने रूप बदलते हैं, है कि नहीं? ये कुछ डेफिनेशंस हैं, शॉर्ट डेफिनेशंस हैं, ये पढ़ने हैं आपको। यहाँ पर भी कुछ पॉइंट दे रखे हैं, ये भी सब पढ़ चुके हैं, इनको भी पढ़ना आपको। अच्छा, एक काम और दे रहे हैं आज, ज़्यादा नहीं देंगे। ये फिल इन द ब्लैंक्स, गलती नहीं करना आपको, ध्यान रखना। हो सकता है लेकिन फिर भी आप बुक पढ़ोगे ध्यान से, सारे मिलेंगे। Fill in the blanks, true false, choose the correct option, और ये मैचिंग, और क्या है मैचिंग। ये शॉर्ट क्वेश्चंस आप किताब में करके बढ़िया से अच्छे से लिख के मुझे फोटो भेजोगे, ठीक है? Thank you very much.